जय गौ माता, जय गोपाल दोस्तों। श्रीमद जगत गुरु द्वाराचार्य मलूक पीठाधीश्वर डॉक्टर श्री राजेंद्र दास जी महाराज की प्रेरणा से श्री गोपेश जी गौशाला भरतपुर ने निराश्रित गौवंश को संरक्षित करके गोबर से बहुत उत्पादों का निर्माण किया है। उनमें से आज मैं आपको एक बहुत ही उपयोगी उत्पाद के बारे में बताने जा रहा हूँ। हम अपने घरों में जो हवन कार्य करवाते हैं, उसमें पीपल की लकड़ी या आम की लकड़ी का प्रयोग करते हैं। इससे पता नहीं प्रत्येक दिन कितने पेड़ों को हानि होती है, कितने पेड़ों को काटा जाता है। बस उसी हानिकारक व्यवस्थाओं को रोकने के लिए गौशाला में हम हवन लकड़ी का निर्माण कर रहे हैं। ये देखिए, ये गाँव में हवन लकड़ी है। ये पूर्ण रूप से गाय माता के गोबर से बनाई हुई हवन लकड़ी है। इसका प्रयोग आप पीपल की लकड़ियाँ या आम की लकड़ियों के रूप में कर सकते हैं, या पीपल की लकड़ी या आम की लकड़ी जो भी हैं, उनको प्रयोग ना करके आप हवन सामग्री के साथ में इन गौ में लकड़ियों से अपने हवन का कार्यक्रम बहुत अच्छे से संपूर्णता से कर सकते हैं, क्योंकि गाय के गोबर के अंदर ऑक्सीजन रहता है और जब हम इसका प्रयोग करेंगे तो हमारे आसपास के वातावरण में शुद्धिकरण होगा। तो मेरी आपसे यही आशा है कि आप सभी महानुभाव गौ में लकड़ी का हवन के लिए प्रयोग करें। बस, और आप इस वीडियो को अपने मित्रगणों और अपने मिलने वालों को शेयर करें, जिससे उन लोगों को यह अवेयरनेस हो, यह अनुभव हो कि गाय का गोबर बहुत सारे कार्यक्रमों में प्रयोग लिया जा सकता है। जय गौ माता, जय गोपाल।